हेलो फ्रेंट्स वेलकम टू होटल गुरुजी चैनल आज हम बनाने जा रहे हैं क्रिस्पी हनी चिली बोटल गार्ड क्रिस्पी हनी चिली लौकी आज हम बनाने जा रहे हैं तो चलो देखते हैं कैसा बनेगा यह मैंने बॉल ले लिया है यह ले लिया है मैंने मैदा और आदा आरा रोट आदा मैदा आदा आरोट वाइट पेपर नमक अब इसको मिक्स कर लेंगे पहले सुकाई मिक्स कर लेंगे अब इसमें हलका सब पानी डाल लेंगे यह पानी डाल दिया मैंने अब इसको मिक्स कर लेंगे हलका पानी में धंग से जितना ड्राय रखोगे उतना अच्छे से जितना गाडा रखोगे इसको उतना अच्छे से अब इसमें और पानी मिला लें अब इसे अच्छे तरह किसे मिला लें अपने इसाव से पतला करें इसको इस नई पतला होना चीए ज्यादा पतला नहीं होना चीए यह हो गया है यह लौकी करश्पी बोटलगाड यह बोटटलगाड लौकी को एंगलें में बोटलगाड बोलते हैं अब इसको फ्राइए कर लेंगे इस तरीके से अगर आपका गोल पतला है आपका जो बेटर रहे हो पतला है तो हलका मैदा और रोट और भी डाल सकते हैं यह हो गया है अब इसी तरह किसे और भी डाल लेंगे हम यह सारे डाल दिये मैंने यह यह बिल्कुल करा रहा होगा बिल्कुल क्रिस्पी यह हलके ब्राउन होने चीह ज़्यादा ब्राउन नहीं होने चीह है देख लिए हो गया है इसको फ्राई सिमांज में करें यह मैंने तेल कड़ाई रख लिए तेल डाल दिया लैसून अध्रक दोनों डाल दिये हैं यह हलका फ्राई करने लैसुन अध्रक ज्यादा नहीं करना है हलका प्याज डाल दिये हलका चिली सॉस और हलका टमेटो सॉस यह हलका डाल दिये हमने पानी नमक अजना मोटो वाइट वेपर हलका सब विनिगर हलका सा फूड कलर है यह देख लिए सॉस त्यार हो गई है हलका सा हनी यह डाल दिया मैं इसमें है यह हो गया रेडी अब हम प्लेट में डाल देंगे इसको यह हम इसमें प्लेट में इस तरीके से लगा लेंगे यह देख लिए हलका सा धनिया डाल लेंगे उपर से हलका सा तिल डाल लेंगे यह देख लिए यह यह हो चुका है यह देख लिए कितना अच्छा कलर आया है कलर देख लिए कितना अच्छा है अब बिल्कुत क्रिस्पी है यह बहुत क्रिस्पी है हाई फ्रेंड तो कैसे लगी आपको वीडियो कमेंट में जरूर बताएं और अगर आप यह वीडियो में देख रहे हैं तो पेज को फॉलो जरूर करें मेरे पेज को और वीडियो को लाइप जरूर कर दें और अगर आप यूटूब पे देख रहे हैं तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और वीडियो को सेर जरूर कर दें धन्यवाद मिलते अगली वीडियो में